निर्वाचन ऐसी जगात करें जहां पे काफी मात्रा में धूप आता है चाया ना रहे और पानी ना जमें पहले जो चीज हमें द्यान देना चाहिए हमें सठीक जात निर्वाचन या सठीक भाराइटी हमें कौन सा लगाना चाहिए और गोविट भाराइटी है जिसमें अब भार में जैसे पुषाचर आती है भी सोधन करने के लिए जो किसान मांचेके खेति करना चाहते है उसके लिए मैं बताऊंगा दो ग्राम के आप टन प्रती कीलो बीज के बीज में उसको 15-20 मीट कभी अच्छी तरह मीज करके चाया में रहाग दे और जो और गनिक खेती करना चाहते है वो ट्राय के डोमा फिरीटी से भी अपने बीज को सोधन कर सकते है बीज सोधन करने के बाद आप आप जो नर्सरी के तैयारी कैसे करें और नरसरी बेट का जो लंगा होना चाहिए कर तीन मीटर और उसका जो 4 है ऐए 6 से 1 मीटर भी होना चाहिए और दोनों जो बेड है उसके बीच में 6 से 1 मीटर की दूरी होना अवर्शक है जिसमें आप अंतरवर्ति जो परिचारज आप कर सकते हैं उसके लिए आपको किलो ट्राइकोडर्मा फिरेडी कम से उन 10-15 दिन पहले अच्छी तरह मिक्स करके उसको छाया में रख दे जहां पर आप बाद में वह जो मिक्षर है उसको आप भी अच्छी तरह मिट्टी में मिला सकते हैं और इसके लिए आपको जो सरीय गुपर की खाट और ट्राइकोडर की जो घविरत आ है या तो दो से तीन से निमिसे जाना होना नहीं चाहिए और दो जो लाइन है उसके बीच में पांस से छे से निमितर से दूरी होना चाहिए अभी लाइन ठीचने के बाद आप बीच को अच्छी तरह बुगाई कर दे बीजाई होने के बाद आप सुखी बीच को अच्छी तरह ढग दे और उसमें फो आरा से अच्छी तरह पानी दे दे और चार से पास दिन बाद आपका आप देखेंगे पौदा आना शुरू हो जाता है जनरेशन सुरू हो जाता है और जनरेशन होने के तुरंब बाद आप जो गास है उसको हटा दीजिए औ दो ग्राम क्याप्टन एक लिटर पानी में मिलाकर उसको अच्छी तरह ड्रेंचिंग कर दे और इसके बाद गुराई भी कर दे जिसमें पौड़ा की अच्छा ग्रोध बनी रहे तीस से पाई तीस दिन बाद आप देखेंगे अब पौड़ा तयार हो जाता है एक चीज़ आ प्रॉट अन्-शूट बुरा रहा तो फल या कांदर चेदंकरी जो की रहा आता है इसका प्रव्बत बहुत आता है और अब इसके लिए आपको क्या करना चाहिए फिरोमन ट्रैप जो बजार में फिरोमन ट्रैप मिलता है उसको कम सकम दस बेड में एक या दो एक से दो प् और इसके लिए आप स्पाइनोसेट के एक और्गनिक पिस्टिसाइड है वो भी 3-4 ml प्रती 10 लिटर पानी में घोल कर उसको स्प्रेइंग भी कर सकते हैं